यूपी के महाभारत के चौथे चरण के रण में पीएम मोदी ने संभाला मोर्चा। आज फतेहपुर में जनसभा को करेंगे संबोधित। बुंदेलखंड में आज दूसरे दिन भी हुंकार भरेंगे cm yogi. झांसी में करेंगे रोड शो। अमित शाह की आज भी ताबड़तोड़ रैलियां, 4 जिलों में करेंगे जनसभा को संबोधित। बघेल पर हमले के बाद पहली बार करहल में शाह करेंगे जनसभा। अमित शाह फिरोजाबाद, लखीमपुर और लखनऊ में जनसभा को करेंगे संबोधित। बीजेपी प्रत्याशी के लिए मांगेंगे वोट। आज करहल में रहेंगे मुलायम सिंह यादव। एसपी प्रमुख अखिलेश यादव के लिए करेंगे चुनाव प्रचार। कुशीनगर में मातम में बदली शादी की खुशियां। रस्म निभाने के दौरान कुएं में गिरने से 13 लोगों की मौत। यूक्रेन में फंसे अलीगढ़ के कई छात्र, परिजनों ने एसडीएम को सौंपा पत्र। पीएम मोदी से लगाई देश वापसी की गुहार। पंजाब के दौरे पर रहेंगे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी। पंजाब के फाजिल्का में जनसभा को करेंगे संबोधित। पंजाब दौरे पर रहेंगे राहुल गांधी। राहुल गांधी पंजाब के फतेहगढ़ साहिब में करेंगे रैली और जनसभा। यूनिफॉर्म सिविल कोड को लेकर cm yogi का स्टैंड बिल्कुल साफ। जी उत्तर प्रदेश उत्तराखंड पर बोले cm yogi, देश शरीयत से नहीं संविधान से चलेगा। हिजाब विवाद पर आज भी होगी कर्नाटक हाईकोर्ट में सुनवाई। कल याचिकाकर्ता ने कहा, अगर पगड़ी पहनकर सेना में नौकरी की जा सकती है तो हिजाब पहनकर पढ़ाई क्यों नहीं। राजधानी में स्कूलों के बाद आज से खुल जाएंगी दिल्ली यूनिवर्सिटी। कैंटीन, लाइब्रेरी और लैब में भी हो जाएंगी रीओपनिंग। आज 36 नई लोकल ट्रेनों को हरी झंडी दिखाएंगे पीएम मोदी। ठाणे दिवा के बीच नई बनी 5वीं और 6ठी ट्रेन लाइंस का भी करेंगे उद्घाटन। आज होगा संगीतकार बप्पी लहरी का अंतिम संस्कार। कल 69 वर्ष की उम्र में हुआ था निधन। वायु प्रदूषण कम करने की आज शुरू होगी सबसे बड़ी पहल। आज भारत लॉन्च करेगा अपनी नेशनल हाइड्रोजन पॉलिसी। पहले T20 में टीम इंडिया की जीत, वेस्टइंडीज को 6 विकेट से हराया।